बिहार की पटना में शायद हिंदुस्तान के इतिहास में 2014 के बाद पहली राजमी के चुलाई शुरी हो रहे हैं एक तरफ मोदी का पैसा है मोदी की पूरी प्राइम मिनिस्टर शिप का जितना भी उनके पास रिसोर्सिज हैं और दूसरी तरफ नितीश कुमार की इमेज है कि वो बिहार के बहुत अच्छे चीफ मिनिस्टर रहे थे सवाल ये बार-बार मुझसे लोग पूछ रहे हैं कि क्या मोदी जीतेगा या नितीश कुमार जीतेगा आज की तारिक में जितने ओपिनियन पोल्स आए हैं वो सब मोदी को थोड़ा एडवांटेज दे रहे हैं लेकिन ज्यादा नहीं दे रहे हैं और ऐसा लगता है कि यह बड़ा बड़ा पहुत ही इंट्रेस्टिंग होगा कि बिहार के इलेक्शन का क्या उपकम होगा आप अगर मेरे से पूछना चाहें मेरी क्या ओपिनियन है मेरी ओपिनियन यह है कि बीजेपी को मेजॉरिटी नहीं मिलेगी नितीश कुमार को भी हो सकता है थोड़ी मेजॉरिटी मिल जाए या फिर उसके अंदर एक बिहार के अंदर हंग असेंबली हो सकती है और हंग असेंबली होने का मतलब यह है कि वहाँ पर राष्ट्पती शासन लागू हो छे महिने तक राष्ट्पती शासन रहेगा तो उस पीच शायद कोई रास्ता निकले मेरा यह मानना है कि आखिर में अंत में सरकार जो है नितीश कुमारी बनाएंगे मुख्यमंत्री बनके बिहार के